हाँ जी, welcome back Enlighten Academy के इस यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम cyber attack के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहली वीडियो में हमने cyber attack और उसके क्राइम्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। आज देखते हैं cyber attack जो होते हैं कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है। अब इनमें सभी इंक्लूड है, जो भी वायरसेस हैं, ठीक है, जो भी फेक सॉफ्टवेयर है, चाहे फिशिंग है, कोई भी स्कैम है, सभी इनमें इंक्लूड है। सबसे पहले देखते हैं बोटनेट। बोटनेट होता क्या है? कोई भी वायरस जो कोई मालवेयर हो, स्पैम हो, या कोई स्कैम हो, या फिशिंग हो, या ट्रोजन्स हो, ठीक है, जिसके द्वारा आपके क्रेडेंशियल को चोरी किया जा सके या उसको डिलीट किया जा सके या कोई भी आपके सिस्टम के साथ छेड़खानी की जा सके, उसको हम क्या कहते हैं? बोटनेट, ठीक है। ये सभी वायरस जो है इस बोटनेट की कैटेगरी में इंक्लूड हो जाते हैं। इसके बाद देखिए ब्राउज़र हाईजैकिंग। अब ब्राउज़र हाईजैकिंग का मतलब क्या है? आपका जो वेब ब्राउज़र है उसको किसी ने हाईजैक कर लिया, हैक कर लिया और आपका डाटा वो रीड कर रहा है, आपके जो क्रेडेंशियल्स उसमें डले उसको देख रहा है और आप पूरा दिन नेट पे क्या कर रहे हो, वेब सर्फिंग आप क्या कर रहे हो, सभी कुछ उसको देख पा रहा है। अब ब्राउज़र हाईजैकिंग होती कैसे है? दो तरीके से हो सकती है। या तो आपके सिस्टम में, जैसे आप पीसी को ऑन किया, आपने वेब ब्राउज़र आपने ऑन किया, तो आप किसी साइट पे जा रहे थे लेकिन आपको तभी एक मैसेज आ गया, ठीक है, जिसका वो मैसेज कोई भी ऐसा था कि आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिए, आपको इस सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है इस वीडियो को चलाने के लिए या इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो हैकर क्या करेगा, जब आप किसी पेज पे जा रहे थे वो आपको उस पेज के साथ साथ एक मैसेज भी ऐसा भेज देता कि आपको इसमें इस सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल ये देखिए एक एरर आया, प्लीज़ इंस्टॉल मीडिया प्लेयर, ठीक है, टू कंटिन्यू। अब अगर यूज़र इस मीडिया प्लेयर को डाउनलोड कर लेता है, अपडेट कर लेता है, तो उसमें क्या होता है, जैसे ही वो अपडेट करेगा उसके पीसी में, सिस्टम में वायरस आ जाएगा, ठीक है। और दूसरा तरीका क्या है, कोई भी ट्रोजन्स, कोई fake software, third party app जो होती है उसके द्वारा भी वेब ब्राउज़र हैक किया जा सकता है, ठीक है। अब देखिए कभी कभार हम क्या करते हैं, जो हमें सॉफ्टवेयर ऐप स्टोर से या प्ले स्टोर से नहीं मिलते, हम क्या करते हैं उसको थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड कर लेते हैं। थर्ड पार्टी से डाउनलोड कर लिया, ठीक है, आपको सॉफ्टवेयर मिल गया, लेकिन उस सॉफ्टवेयर में 99.9% चांसेस होते हैं कि आपका जो सिस्टम है हैक कर लिया जाएगा, बिकॉज थर्ड पार्टी जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो आपका डाटा रीड करते हैं, ठीक है। तो वेब ब्राउजिंग जो है, ब्राउज़र हाईजैकिंग इससे की जा सकती है, ठीक है जी। उसके बाद है डिनाइल ऑफ सर्विस, जिसको हम डॉस भी कह देते हैं। अब डिनाइल ऑफ सर्विस और डी डॉस, ठीक है, दोनों एक ही टाइप के हैं, जिसमें क्या होता है, आप किसी सर्विस की रिक्वेस्ट कर रहे हो वेब, वेब सिस्टम में, उसमें आपको आगे हैकर ने क्या किया, आपको डॉस कर दिया, मतलब कि आपको सर्विस के लिए डिनाइल कर दिया कि मैं आपको ये सर्विस नहीं दूंगा। उसके बजाय आपको किसी और पेज पे रीडायरेक्ट करके वहाँ पे आपको कहा इस पेज पे आप अपना जो काम करना चाहते हो करो, ठीक है। अब होता क्या है, फॉर एग्जांपल आपने ये एक यूज़र है, ठीक है। अब यूज़र ने यहाँ से एक रिक्वेस्ट की एक सिस्टम पे कि मुझे, ठीक है, कोई भी वेब पेज खोलना, फॉर एग्जांपल मुझे facebook ओपन करनी है, ठीक है। तो हैकर था, ये हैकर है, ये हैकर ने क्या किया, जब यूज़र उस पेज के लिए रिक्वेस्ट कर रहा था तो हैकर ने यहाँ से एक वायरस भेज के डिनाइल सर्विस कर दिया कि आपको ये सर्विस अभी उपलब्ध नहीं है, ठीक है। तो आप क्या करें, आपको यूज़र क्या कर सकता है, किसी और पेज पे रीडायरेक्ट कर भी कर सकता है, ठीक है। रीडायरेक्ट कर देगा आपको किसी और पेज पे कि आप इस पेज को ओपन कर लो, यहाँ से आपको facebook मिल जाएगी, या इस पेज को ओपन कर लो, ठीक है। तो क्या कर रहा है यूज़र, आपका जो पर्सनल डाटा स्टील करने की कोशिश कर रहा है, जिसके इसके कारण वो आपको पहले सर्विस डिनाइल करेगा ताकि यूज़र उस पेज पे जाने के बजाय दूसरे पेज पे चला जाए, ठीक है। अब डीडॉस में क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड डिनाइल ऑफ सर्विस, ठीक है। डीडॉस की फुल फॉर्म क्या होती है, डिस्ट्रीब्यूटेड डिनाइल ऑफ सर्विस। अब इसमें क्या होता है, जो यूज़र है या तो वो आपके सिस्टम में ऐसा वायरस भेज देगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपके सिस्टम में उसने वॉर्म वायरस भेज दिया, ठीक है, हमने पहले मालवेयर में पढ़ा था वॉर्म वायरस के बारे में। अब सिस्टम में आपको ऐसा वायरस भेज दिया कि जब आप सिस्टम को उस आपके सिस्टम में वो वायरस आ जाएगा, वो धीरे धीरे वो वायरस क्या करेगा, जितने सिस्टम के साथ आप कनेक्टेड हो सभी में वो वायरस चला जाएगा और वहाँ पे जाके अपनी ही रेप्लिकेट एक कॉपी बनाता रहेगा ताकि जो सिस्टम है वो धीरे हो जाए, स्लो हो जाए या हैक हो जाए, ठीक है। तो जिसके कारण जो यूज़र जिस सर्विस के लिए रिक्वेस्ट कर रहा है वो डिनाइल हो जाए, ठीक है, वो काम हो ही ना पाए उस समय, ठीक है। अब इसमें जो डिनाइल ऑफ सर्विस है इसमें तीन चार हम टाइप देख लेते हैं, ठीक है। अब उसमें आपको क्या कर सकता है यूज़र, सबसे पहले वो ब्राउज़र रीडायरेक्शन कर सकता है, ठीक है, ब्राउज़र रीडायरेक्शन। अब ब्राउज़र रीडायरेक्शन का मतलब क्या होता है, जैसे ही आपने उस ब्राउज़र में जाके उस पेज के लिए रिक्वेस्ट की, वो आपको रीडायरेक्ट करके किसी और पेज पे भेज रहे हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, क्लोजिंग कनेक्शंस, ठीक है, क्लोजिंग कनेक्शंस। अब क्लोजिंग कनेक्शंस क्या होते हैं, जो आपने वेब पेज या वेब डाटा आपने आपको चाहिए था, आपने उस सर्वर में आपको डाटा चाहिए था, अब हैकर क्या करेगा, उस जो कनेक्शन है उनको ही क्लोज कर देगा पीछे से, आपको वो पेज मिल ही नहीं पाएगा, ठीक है। मतलब कि डाटाबेस में आप जिस पेज के लिए जिसको ढूंढ रहे थे वो आपको डाटा मिल ही नहीं गा, ठीक है। वहाँ से उसने क्या किया, वो डाटा ही क्लोज कर दिया, या वो डाटा वो कर देगा, डाटा डिलीट कर देगा, डिस्ट्रक्शन कर देगा, ठीक है, जिसको हम डाटा डिस्ट्रक्शन भी कह देते हैं, ठीक है। अब डाटा वहाँ से डिलीट हो गया, डिस्ट्रक्शन होगी वहाँ पे, वहाँ को वहाँ वहाँ पे आपको वो डाटा मिलेगा नहीं, चाहे आप बार बार पेज को रिफ़्रेश करो, चाहे बार बार आप उसी पेज पे जाने की कोशिश करो, आपको डाटा वहाँ पे नहीं मिलेगा। और वो क्या कर सकता है, रिसोर्स एग्जॉशन मतलब कि आपको बार बार पेज को रिफ्रेश करने को कहेगा, भी इस पेज को दोबारा रिफ्रेश कीजिए, फिर से रिफ्रेश कीजिए, फिर से रिफ्रेश कीजिए। वो क्या कर रहा है यूज़र, वो आपको तंग करने की कोशिश कर रहा है वो हैकर, ठीक है, और वो आपको उस इंफॉर्मेशन को वो पता करने से रोक रहा है, ठीक है। सो वो वो क्या चाहता है कि आप उस पेज के बजाय उसके बनाए एक पेज पे जाओ, वहाँ से इंफॉर्मेशन लो और वो आपका जो डाटा है, जो आपकी क्रेडेंशियल्स है, उसको देख सके, कॉपी कर सके, उनको चोरी कर सके, ठीक है। इसके बाद है ईमेल हार्वेस्टिंग। अब ईमेल हार्वेस्टिंग का मतलब क्या होता है? ईमेल हार्वेस्टिंग होती जैसे कि फॉर एग्जांपल हार्वेस्टिंग का मतलब कि एक खेत है, वहाँ से वहाँ पे आपको बहुत सारे फसल मिल जाएगी, अनाज मिल जाएंगे सभी, ठीक है। अब वैसे ही क्या है ईमेल हार्वेस्टिंग, अब एक ऐसा वेब पेज है, हमारे जो emails होते हैं, अब आप देखते हो आपको emails में हमें मैसेज आता है, ठीक है, अभी हम इस इंश्योरेंस कंपनी से आपको मैसेज कर रहे हैं, इंश्योरेंस ले लीजिए, या इस कंपनी से मैसेज कर रहे हैं, आप ये करवा लीजिए। हमें ये मैसेज आते कहाँ से है? हमने तो उनको ईमेल अपनी नहीं दी, ठीक है। अब ईमेल हार्वेस्टिंग में क्या होता है, एक वेब पेज है हमारा, जितने भी हमारे emails होते हैं, ठीक है, ये आगे आगे शेयर होते रहते हैं, ठीक है। अब एक वेब पेज है, वहाँ पे जाकर आप किसी भी किसी भी यूज़र के emails की रिक्वेस्ट कर सकते हो, मतलब कि आपको वहाँ पे बल्क में emails मिल सकते हैं, ठीक है। वेब पेज पे आप जाओ, आप वहाँ पे emails की रिक्वेस्ट करो, आपको बल्क में emails मिल जाएगी, 500, 1000, 10,000, 20,000 आपको emails वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। और emails को वो क्या करती है, जो कंपनीज होती हैं, ये कंपनीज उन emails को वहाँ से कलेक्ट करती है और आपको फिर मैसेज भेजती है, इसे कहते हैं ईमेल हार्वेस्टिंग, ठीक है। अब कभी कभार हैकर्स क्या करते हैं, किसी के ईमेल से अगर वहाँ पे ईमेल उनका सिक्योर ना हो तो वो उस उस ईमेल से उस बंदे का सिस्टम हैक करने की भी कोशिश करते हैं, ठीक है। ईमेल हार्वेस्टिंग के बाद है ईमेल रिलेटेड क्राइम्स। अब इनमें सभी वो क्राइम्स आते हैं जो भी स्पैम है, स्कैम्स है, ठीक है, वायरस आ रहा है आपको ईमेल से। कभी कभार क्या करता है हैकर, आपको ईमेल में ऐसा वायरस भेज देगा कि आप इस लिंक को ओपन कीजिए, आप इस आपकी लॉटरी लग चुकी है, ठीक है। जैसे आप उस लिंक को ओपन करोगे आपके सिस्टम में वायरस आ जाएगा, ठीक है। तो ईमेल रिलेटेड क्राइम यही है, स्पैम होते हैं, ठीक है, लोग झांसे में आ जाते हैं इनके, ठीक है। कभी कभार क्या करता है कोई यूज़र वहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन डाल देता है, अपने क्रेडेंशियल्स डाल देगा या अपनी आइडेंटिटी डाल देगा, ठीक है। तो हैकर क्या करेगा, उन डाटा को चोरी करके आगे यूज़ कर सकता है वो, ठीक है। इसके बाद है ईमेल स्पूफिंग, ठीक है जी। अब ईमेल स्पूफिंग का मतलब क्या है? स्पूफिंग मतलब किसी को किसी के साथ धोखेबाजी करनी, ठीक है, या किसी को कोई और बनकर झांसा देना, ठीक। अब ईमेल स्पूफिंग में क्या होता है, ये ऐसी टेक्निक है, हैकर्स ने ऐसी टेक्निक बनाई है कि आपको फॉर एग्जांपल ये दो पर्सन है, ठीक है, फॉर एग्जांपल ये राम है, ये शाम है, ठीक। अब यहाँ पे एक हैकर बैठा है, ठीक है। अब हैकर ने क्या किया, राम के ईमेल एड्रेस से, ठीक, एक मैसेज भेजा शाम को। राम ने नहीं भेजा, लेकिन जो शाम उसको शो हो रहा है उसकी emails में कि राम ने मुझे एक ईमेल भेजी है और उसमें लिखा है ये बहुत ही अर्जेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको ओपन करो और देखो क्या है, ठीक है। अब शाम को लगेगा कि मुझे राम ने ईमेल भेजी है, तो जैसे ही वो ओपन करेगा उसके सिस्टम में वायरस आ जाएगा, ठीक है। वायरस आते ही जो वो यूज़र करना, हैकर करना चाहता होगा उसके सिस्टम के साथ, वो वहाँ पे वो कर सकता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं ईमेल स्पूफिंग, ठीक है जी। अब इसके बाद है एसएमएस स्पूफिंग, ये भी सेम ईमेल जैसी है, ठीक है। इसमें भी आपको मैसेज आएगा कि मैं इस कंपनी से, मैं आपका ये दोस्त बोल रहा हूँ, ठीक है, मुझे इतने पैसों की ज़रूरत है यार, मेरे अकाउंट में ये पैसे डाल दीजिए, मैंने आपको अकाउंट नंबर भेज दिया है, ठीक है। या कोई भी कंपनी में से, फॉर एग्जांपल ये एग्जांपल देखिए, यहाँ पे एक पर्सन को उसके सीईओ से मैसेज आया है, ठीक है, लेकिन ये सीईओ नहीं था, ये हैकर था जिसने एसएमएस स्पूफिंग की, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ, उस पर्सन को जब मैसेज आया तो उसने देखा कि मुझे मेरे बॉस ने ये मैसेज भेजा है कि यहाँ पे एक न्यू सप्लायर है, इसको तुमने पैसे दे के आने हैं, ठीक है, इसके अकाउंट में तुम इतने पैसे डलवा दो, ये हमें हमें सामान भेज देगा, ठीक है। अब उस बंदे ने क्या किया, जब अगर वो बंदा इस एड्रेस पे पैसे सेंड कर देता है, ठीक है, तो उनके साथ क्या हो जाता है, स्पूफिंग हो जाती है, उनके साथ धोखाधड़ी हो जाती है। तो इसे क्या कहते हैं, ईमेल स्पूफिंग। इसके बाद है एक्सप्लॉइट टूल्स। अब एक्सप्लॉइट टूल्स क्या होते हैं, टूल्स मतलब कि वो वायरसेस या वो तरीके, वो ऐप जिससे किसी के सिस्टम को हैक किया जा सकता है या उसके सिस्टम को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, उसको एक्सप्लॉइट टूल्स कहते हैं, ठीक है जी। इसके बाद है लॉजिक बॉम्ब। अब लॉजिक बॉम्ब का मतलब क्या है, लॉजिक मतलब किसी बात में कोई लॉजिक या कोई टाइमर, ठीक है, जिसको प्रॉपर टाइम पे सेट किया गया तो तूने इसकी इसी टाइम पे फटना है, ठीक है। अब लॉजिक बॉम्ब का मतलब क्या है, अब एक ऐसा वायरस है जिसको इस तरह प्रोग्राम किया गया है कि जब भी यूज़र, ठीक है, उसमें एक ऐसे हिडन कोड होते हैं, हिडन कोड का मतलब कि उसको इस तरह बनाया गया कि अगर यूज़र ये पेज ओपन करता है, फॉर एग्जांपल ये लॉजिक बॉम्ब किसी ने आपके सिस्टम में डाल दिया, ठीक है, या आपको भेज दिया, आपको नहीं पता लगा, आपके सिस्टम में आ गया। अब आप जब भी अपने सिस्टम में कोई पेमेंट करने लगोगे, जैसे ही कोई पेमेंट का पेज ओपन होगा तो लॉजिक बम को पता लग जाएगा कि आपने पेमेंट का पेज खोला है, वो तभी एक्टिवेट हो जाएगा और आपके सिस्टम में जो भी डाटा आप डाल रहे हो, क्रेडेंशियल डाल रहे हो, ठीक है, उसको वो कॉपी कर लेगा, ठीक है। या फॉर एग्जांपल ले लो कि लॉजिक बम को ऐसे प्लान किया गया कि तूने संडे रात को 12 बजे एक्टिवेट होना है, तो वो लॉजिक बम क्या करेगा, उसी डेट को संडे रात को 12 बजे एक्टिवेट हो जाएगा और यूज़र का सिस्टम सारा जो भी होगा डाटा कॉपी कर लेगा, ठीक है। इसके बाद है कीबोर्ड लॉगिंग।
अब कीबोर्ड लॉगिंग क्या है, जिसमें आप जैसे इस वायरस में क्या होता है कि फॉर एग्जांपल आप अपने कीबोर्ड में जो भी काम कर रहे हो, ठीक है, अगर आपके सिस्टम में ये वायरस आ चुका है तो आप कीबोर्ड में जो भी काम कर रहे हो, आपने कीबोर्ड पे कोई भी की प्रेस की, ठीक है, उसकी इंफॉर्मेशन किसको जा रही है, हैकर को, ठीक है, हैकर को उसकी इंफॉर्मेशन जाती रहेगी। अब हैकर इसका यूज़ कब करते हैं, जब कोई भी बंदा अपने क्रीडेंशियल्स डाल रहा है या पासवर्ड डाल रहा है, उसको कॉपी करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसके बाद है माइक्रो वायरसेस। अब माइक्रो वायरसेस कौन से, अब छोटे छोटे वायरस ऐसे जो आपकी किसी फाइल के साथ डाउनलोड करते हैं उसके साथ आ जाते हैं और आपका एंटीवायरस भी इनको नहीं देख पाता, उसको क्या कहते हैं, माइक्रो वायरसेस, ठीक है जी। इसके बाद है फार्मिंग एंड फिशिंग। अब फार्मिंग एंड फिशिंग दोनों एक ही टाइप की होती है। इनमें क्या होता है, आपको हैकर अपना बनाया एक फेक पेज जो किसी और पेज के साथ बिल्कुल मिलता जुलता होगा, ठीक है, वो आपको शो करेगा। फॉर एग्जांपल आपने डाला facebook डॉट कॉम। अब फिशिंग में क्या होगा, ओपन तो facebook पेज होगा लेकिन वो facebook पेज एक फेक पेज होगा, ठीक है, उसमें थोड़ी बहुत गलतियां होंगी जो कि किसी जो नॉर्मल यूज़र होगा उसको नहीं पता चलेगा कि ये फेक पेज है। आप वहाँ पे अपनी आइडेंटिटी डालोगे, पासवर्ड डालोगे, ठीक है, ईमेल ओपन की, कुछ भी किया, हैकर ने क्या किया, सभी को कॉपी कर लिया, ठीक है। अब फार्मिंग में क्या होता है, ये भी सेम फिशिंग टाइप है लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है। अब देखिए फार्मिंग क्या है, हार्ड टू आइडेंटिफाई। ये इतना प्रॉपर तरीके से बनाया जाता है कि जो यूज़र है वो बता ही नहीं पाएगा कि ये फेक पेज है, ठीक है। लेकिन फिशिंग में ईजिली आइडेंटिफाई होता है। कैसे, अगर for example Facebook dot com लिखा है तो facebook के स्पेलिंग में कुछ गलती होगी, उसके कलर में या लोगों में कोई गलती होगी, ठीक है। और वहाँ पे अगर ईमेल लिखा होगा, पासवर्ड लिखा हो, उस कहीं पेज पे कहीं ना कोई छोटी मोटी ऐसी गलती होगी जिसको आप देख सकते हो, ठीक है। फार्मिंग में क्या होता है, target multiple people at a time. अब जितने सिस्टम के साथ वो कनेक्टेड है, जिसको भी कनेक्ट वो टारगेट करना चाहता है हैकर, वो सभी को कनेक्ट कर सकता है। लेकिन फिशिंग में क्या है, एक ही पर्सन होगा, जो पर्सन उस पेज को, वेब पेज को ओपन कर रहा है उसी को ही वो टारगेट कर पाएगा, ठीक है। Malicious code install to computer, malicious email sent to e box. इसमें क्या होता है, फार्मिंग में वो आपके सिस्टम में कोड को इंस्टॉल करता है थ्रू आपकी कोई, आपने थर्ड पार्टी ऐप जो अगर डाउनलोड की तो, या आपने कोई वेब पेज में ऐसी ऐप डाउनलोड कर ली जो अपने सिस्टम में जो आपको नहीं करनी चाहिए थी, उससे क्या होता है आपके सिस्टम में ये फार्मिंग का वायरस भेज सकता है। अब मलेशियस ईमेल, आप इसमें क्या होता है, आपको ईमेल भेजता है, ठीक है। आपको ऐसी मेल आती है, इस लिंक को ओपन कर लीजिए, आपकी, आपको ये प्राइस मिल चुका है, आप, आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ही वो पर्सन उस ईमेल को ओपन करता है, उस उसमें क्या होता है, उसमें सिस्टम में फार्मिंग का जो फिशिंग का वो वायरस आ जाता है, ठीक है।
ये आपको ऑटोमेटिक उसी पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा जहाँ पे हैकर लेके जाना चाहता है, ठीक है। इसमें क्या आता है, आपको मेनली वो पूछता है कि आपको रीडायरेक्ट करे, अगर आप कैंसिल कर देते हो तो वहीं पे वो कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो पता लग जाता है कि ये इसमें क्या है, ये फेक साइट ओपन हो रही है, कोई वायरस है इसमें, मुझे नहीं ओपन करना है, ठीक है जी। इसके बाद है रूट किट। अब रूट किट क्या है, सेट ऑफ टूल्स है जो कि अटैकर्स के द्वारा यूज़ किए जाते हैं टू गेन रूट लेवल, ठीक है। मतलब कि इसमें क्या होता है, रूट किट ऐसा वायरस है, वो डेंजरस वायरस है जो आपके सिस्टम में, आपके मदरबोर्ड में भी चला जाता है, हार्डवेयर में चला जाता है, ठीक है। और उसमें अगर वायरस चला जाएगा तो आपके सिस्टम को वो अंदर ही अंदर से पूरा ही ख़राब कर सकता है, जिससे उस हार्डवेयर को ही चेंज करना पड़ जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर मदरबोर्ड की चिप्स में वो उसको उसने वायरस को भेज दिया, या वायरस चला गया, तो आपको मदरबोर्ड ही चेंज करना पड़ जाएगा, ठीक है। अब जो अटैकर है वो क्या करता है, जिस सिस्टम में उसने इस वायरस को भेज दिया, अगर वो चाहता है मैं सिस्टम को ख़राब ही कर दूं बिल्कुल, तो इस सिस्टम को वो ख़राब भी कर सकता है, ठीक है। तीन चार तरीक़ों से वो कर सकता है। बूट लोडर रूट किट होती है, ठीक है। बूट लोडर मतलब जैसे ही सिस्टम ऑन होगा तभी ये वायरस काम करना शुरू कर देगा, ठीक है। या वेब, जैसे कोई वेब पेज ओपन करेगा उसे सेट किया तभी ऑन हो जाएगा वो, ठीक है। और रूट किट क्या करेगा, आपके सिस्टम को वो प्रॉपर तरीके से ही डैमेज कर सकता है। बहुत ही ये डेंजरस वायरस की कैटेगरी में ये आता है, ठीक है। इसके बाद है स्पूफिंग, ठीक है। स्पूफिंग पीछे मैंने आपको पढ़ाया था, email spoofing and SMS spoofing, ठीक है। ये बिल्कुल वैसा ही है, ठीक है जी। इसमें भी क्या होता है, कोई इसमें जो हैकर है वो आपको किसी भी तरीके से किसी साइट पे ले जाके या आपको कोई लॉटरी का झांसा देके या ऐप का झांसा देके या किसी भी अदर कोई इंफॉर्मेशन का झांसा देके आपको बेवकूफ़ बना सकता है और आपके क्रेडेंशियल को चोरी कर सकता है, ठीक है। अब लास्ट है आपका zero day exploit. Zero day exploit का मतलब है, फॉर एग्जांपल आपके सिस्टम में आपने एक वेब पेज बनाया, आपने एक ऐसी ऐप बनाई जिसमें थोड़ी सी कमी थी जिसके कारण आपका सिस्टम हैक किया जा सकता था, ठीक है। लेकिन उस कमी को आपने पहले ही ठीक कर लिया, जैसी हैकर को पता लगने से पहले ही ठीक कर लिया, उसको क्या कहेंगे, ज़ीरो डे एक्सप्लॉइट, मतलब कि कोई भी नुकसान होने से बच गया, ठीक है। हैकर क्या करते हैं, आपके सिस्टम को प्रॉपर वो आपकी साइट को, ऐप को चेक करते हैं, ठीक है। बाय कोड ऐसे चेक करते हैं कि आपके सिस्टम में कोई भी ऐसी थोड़ी सी कमी मिल जाए, ठीक है, ऐसी कमी मिल जाए जिसके साथ वो आपके सिस्टम को हैक कर सके या ऐप को हैक कर सके, आपके क्रेडेंशियल चोरी कर सके, वो वो तरीके यूज़ करेंगे। जीरो डे एक्सप्लॉइट में क्या होगा, हैकर को पता लगने से पहले ही जो वाइट हैट हैकर ने उन्होंने आपको बता दिया कि आपके सिस्टम में ये कमी है, प्लीज़ इसको जल्दी से जल्दी ठीक कर लीजिए, ठीक है, जल्दी जल्दी ठीक करें ताकि आपका सिस्टम हैक ना हो सके, आपका डाटा चोरी ना हो सके, ठीक है। तो विक्टिम को पहले ही बता दिया कि तुम्हारे सिस्टम में ये कमी है, इसको ठीक कर लो, ठीक है। इसको हम क्या कहेंगे, जीरो डे एक्सप्लॉइट, ठीक है।
अब इसके बाद है war dialling and war driving. War dialling और वार ड्राइविंग का मतलब क्या है? अब दोनों एक जैसी है, ठीक है, दोनों एक जैसी हैं। अब वार डायलिंग में क्या होता है, जो हैकर होता है, हैकर क्या करेगा, वो बहुत सारे फ़ोन, फ़ोन नंबर जो कि मोडम के साथ कनेक्टेड हो, वो लैंडलाइन नंबर पर कितने ही लैंडलाइन नंबर पे जो उसके पास लिस्ट होगी उस पर कॉल करेगा, रैंडम नंबर पे कॉल करेगा। अब कॉल करते समय वो देखेगा इस सिस्टम, अगर ये, अगर ये फ़ोन फॉर एग्जांपल ये फ़ोन किसी मॉडम के साथ कनेक्टेड है, अगर किसी wifi के मॉडम के साथ वो कनेक्टेड होगा तो वो उसको वो हैक कर लेगा, अगर वो नहीं है तो उसको हैक नहीं कर पाएगा। वो रैंडम कॉल्स करेगा, जिस सिस्टम के साथ, जिस फ़ोन के साथ मॉडम कनेक्ट होगा उस सिस्टम को हैक कर लेगा और जो डाटा वो चोरी करना चाहता हो, चाहे फैक्स मशीन हो, उसको कोई फैक्स भेजनी हो, ठीक है, कोई wifi यूज़ करना हो, उससे वो कर सकता है। वार ड्राइविंग में क्या होता है, फॉर एग्जांपल कोई भी हैकर या नॉर्मल पर्सन आसपास गलियों में घूम रहा है, आसपास जगह पे जा रहा है जहाँ पे उसको कोई भी ओपन कनेक्शन मिल जाएगा wifi का, या कोई ऐसा कनेक्शन जिसको वो हैक कर सके, उसकी security बहुत अच्छी नहीं थी, हैक हो सकती थी, ठीक है, उसको वार ड्राइविंग कहते हैं। और वो क्या करेगा, अगर वो कोई हैकर होगा, कोई क्रिमिनल होगा, तो वो क्या करेगा, आपके उस wifi से आगे किसी को भी मैसेज भेज सकता है, ठीक है, या wifi को यूज़ करके अपना कोई काम कर सकता है। अगर फॉर एग्जांपल उसने किसी बैंक में से या कोई उसने ऑनलाइन चोरी की और उसने आपके wifi से की, तो आपका आईपी एड्रेस शो होगा, ठीक है, साइबर सेल में आपका आईपी एड्रेस शो होगा, तो पुलिस आपको पूछगिछ करेगी कि आपके सिस्टम में से, आपके wifi में से ऐसा हुआ है जी, आप किसने किया है, ठीक है। तो वार ड्राइविंग और वार डायलिंग में ये चीज़ें कॉमन है कि हैकर क्या कर सकता है, कोई भी अनसिक्योर जो डाटा उसको wifi मिल जाएगा उसको वो क्या हैक करके अपना काम कर सकता है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कुछ क्वेश्चंस है इसी के रिलेटेड, ठीक है। सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, dash refers to email that appear to have been originated from one source when it is was actually sent from another sources, ठीक है। अब कहते कि ऐसी ईमेल जिसको हम देखें कि हमें लगता है कि हमें किसी जानकार बंदे ने भेजी है, लेकिन वो भेजी किसी और द्वारा गई थी, उसको हम क्या कहेंगे, ठीक है। मैंने पीछे आपको ईमेल स्पूफिंग, एसएमएस स्पूफिंग पढ़ाया था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, ईमेल स्पूफिंग, ठीक है, जिसमें एक हैकर क्या कर रहा है, आपका नॉन बंदा बन के आपको मैसेज भेज रहा है, लेकिन मैसेज किसी थर्ड बंदे से आपको आया, ठीक है। उसके बाद है in cyber law terminology DOS means, DOS की फुल फॉर्म क्या है, कहता है साइबर में डिनाइल ऑफ सर्विस, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, dash refers to sending email to thousands and thousands of users similar to chain letter. आप कहते हैं कि ऐसी ईमेल जो हज़ारों ही हज़ारों यूज़र को भेजी गई है एक चेन में, उसको हम क्या कहेंगे? ईमेल स्पैमिंग। आपको स्पैम, स्पैम emails आती हैं, सभी को आती हैं, ठीक है। अगर वो बंदे उस सिस्टम के आसपास कनेक्टेड होंगे तो उनको सभी को वही emails आएंगी, ठीक है। उसको क्या कहते हैं? स्पैम emails, ठीक है। नेक्स्ट है act of attempting to acquire information such as user name, password, credit card details, ठीक है, as a trustworthy identity is called, ठीक है। अगर कहता कोई भी आपके साथ बंदा आपको ऐसा वेब पेज शो कर रहा है कि जहाँ पे आपकी वो क्रेडिट कार्ड डिटेल्स, ठीक है, आपके यूज़र नेम, पासवर्ड को ईजिली वो कॉपी कर सके, उसको हम क्या कहेंगे? Email bombing, spamming, cyber stalking या फिशिंग। इसका आंसर होगा फिशिंग, ठीक है। फिशिंग में क्या है कि आपको फेक वेब पेज दिखाया जाएगा जहाँ पे आप अपना सारा डाटा क्रेडेंशियल्स आप डाल दोगे, वहीं पे आपका जो क्रेडेंशियल है उसको चोरी कर लिया जाएगा। उसके बाद है use of electronic messaging system to send unsolicited bulk messages, ठीक है। कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीन्स को ऐसे इलेक्ट्रॉनिक मीन्स से किसी को बल्क में, ठीक है, अब, अ, फेक मैसेज भेजना, उसको हम क्या कहेंगे? स्पैमिंग, ठीक है। स्पैम मैसेजेस आपको जो बल्क में आते हैं, ठीक है। उसके बाद, अ, the practice of making the transmission appears to come from an authorise user, ठीक है। कहते हैं ऐसी प्रैक्टिस, ऐसा तरीका, ठीक है, किसी को मैसेज भेजना, भेजना हमने, लेकिन उसको लगे कि मेरे दोस्त ने भेजा, उसको हम क्या कहेंगे? स्पूफिंग, ठीक है। In cyber law terminology DDoS means, DDoS की फुल फॉर्म क्या थी? डिस्ट्रीब्यूटेड डिनाइल ऑफ सर्विस, ठीक है। The, this program is in which malicious or harmful code is contained inside apparently harmless pro-, programming or data, ठीक है। अब कहते हैं एक ऐसा प्रोग्राम, एक ऐसी ऐप, एक ऐसा वायरस जिसमें इस, उसको इस तरह कोड किया गया कि वो दिखे बिल्कुल, अ, जेन्युइन, लेकिन वो आपके सिस्टम के लिए हार्मफुल होगी, ठीक है। आपको ऐसे दिखे कि ये बिल्कुल हार्मलेस है, ये बिल्कुल जेन्युइन ऐप है, ठीक है, लेकिन जब उसको आप डाउनलोड करोगे, आप उसको सिस्टम में चलाओगे, वो आपके सिस्टम को हैक भी कर सकता है और आपके सिस्टम में वायरस भेज सकता है। उसको हम क्या कहेंगे? Trojan horse. ट्रोजन हॉर्सेस क्या थे? फेक सॉफ्टवेयर, ठीक है। ठीक है, आज के लिए इतना ही, ठीक है। आज हमने पढ़ा cyber attack और टाइप्स ऑफ cyber attack के बारे में, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe to our channel, like कीजिए, कमेंट कीजिए और आगे इसको शेयर कीजिए। Thank you.